नमस्कार, हेल्टेप्स हिंदी चैनल में आपका स्वागत है। दूस्तों मेरे चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। क्योंकि हम आपके सामरे कुछ ऐसे वीडियो, कुछ ऐसी जानकारी लेकर आते हैं, जो आपके लिए जाना वेह दिन पॉचंच और आपके लिए लाब दैक साबित होते हैं। आज हम आपको एक ऐसी औशद्य के बारे में बताने वाले हैं, जिसे हिंदी में एक तेज तरार जानवर चीता के नाम से जाना जाता है। इसे चित्रक के नाम से भी जाना जाता है। आप सोच रहे होंगे ऐसी कौन सी वस्तु है जिसके औशद्य गुन इसके तेज होंगे जी हाँ चित्रक नाम की ये ज़ाड़ी दारवनस्पती गुन बहुत अधिग हैं इसकी पत्निया लट्टू के अकार की या आयत के रूप में होती हैं इसकी दो प्रजातिया होती हैं एक स्वेट और एक लालफुल वली इस वनस्पती के जड़ों की चाल का प्रियोग किया ज जबकि अधिक मात्रा में इसके प्रियोग से नशे का हैसास होता है आज की इस वीजियो में हम इसी के फाइदों के बारे में जानेंगे चलिए जानते हैं कि है किस प्रकार से हमारे स्वास्ते के लिए फाइदे मंद हैं इसके लिए चित्रक के चून को दूद मठे पानी के साथ उचित मात्रा में पीने से बवासीर नस्ट हो जाती है डाइरिया होने पर चितरक के चून को मठे के साथ मिला कर पीने से डाइरिया में काफी फाइदा होता है यह मुटापा कम करने वाले लोगों के लिए भी काफी फाइदे मन्द होता है इसके लिए चितरक के चून को शहत के साथ मिला कर पीने से काफी लाब होता है अगर अपच की समस्य हो तो चित्रक, वीडंग और मुस्ता को मिला कर मात्रा अनुस्वार, मट्टे के साथ प्रियोग करने से अपच में आपको लाब मिलता है जोडों के दर्द और कटिया जैसे रोग में ये काफी फाइदे मन माना जाता है इसके लिए चित्रक के तेल से दर्द वाले खुटनों पर या दर्द वाले स्थान पर मालिश करने से काफी फाइदा होता है तो दोस्तों ये थे चित्रक के कुछ फाइदे आज की वीडियो में बस इतना ही लोल्टेंग एक नए वीडियो के साथ मेरे चैनल को लाइक, सस्क्राइब, शेयर करना ना भूले और मेरे इस वीडियो को लाइक कवश्र करे